Hello guys, welcome back to our channel. मैं हूं विक्रांत शर्मा। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप HDFC Bank का newly launch UPI RuPay credit card apply कर सकते हैं एंड इंस्टेंटली मिल जाएगा। चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Without further delay let's get into the details. जैसा कि आप सभी को पता ही है, HDFC Bank UPI RuPay credit card पहला एक्सक्लूसिव ऐसा क्रेडिट कार्ड है जिसको आप भीम ऐप से डायरेक्टली कनेक्ट करके यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि अब नॉर्मली आप HDFC Bank के साथ थ्री क्रेडिट कार्ड्स रख सकते हैं। एक तो नॉर्मल कोई भी क्रेडिट कार्ड हो सकता है, दूसरा जो को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है जैसे Paytm HDFC and Tata Neu HDFC, या फिर थर्ड जो HDFC UPI RuPay credit card है इसको भी। तो अप्लाई कैसे करना है, सबसे आसान तरीका है इस क्रेडिट कार्ड को लेने का। अगर आपके पास HDFC Bank का पहले से कोई एग्जिस्टिंग क्रेडिट कार्ड है तो इस क्रेडिट कार्ड का आपको जो INSTANT APPROVAL है वो मिल जाएगा। इसके लिए आपको विजिट करना होगा इनका website my cards dot H D F C bank dot com. ये न्यूली लॉन्च्ड इनका वेबसाइट है जिसके थ्रू आप अपने क्रेडिट कार्ड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले अगर आपने कभी इस वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आपके एग्जिस्टिंग कार्ड के जो लास्ट फोर डिजिट हैं उसको एंटर करके एंड ओटीपी डाल के आप इस वेबसाइट पे रजिस्टर हो जाते हैं। ये HDFC का वेबसाइट है। तो यहाँ पे अब आप अपना जो क्रेडिट कार्ड है वो सेलेक्ट करके जो एग्जिस्टिंग कार्ड है तो वहाँ पे आप उसको एक्सेस कर पाएंगे एंड मेन पेज पे ही आपको यहाँ पे बैनर दिखा दिया जाएगा। ये जो बैनर है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, unlock rewards on UPI payments with our new virtual credit card. तो आपको सिर्फ इस पर क्लिक करना है एंड आपको टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट करने हैं एंड आपका कार्ड जो है इंस्टेंटली अप्रूव्ड हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि ये जो क्रेडिट कार्ड है ये एक्सक्लूसिवली वर्चुअल ही मिलेगा आपको, इसके लिए कोई फिजिकल कॉपी आपको नहीं मिलेगी। ये सिर्फ एक virtual credit card है एंड जब आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर देते हैं एंड आपका एप्लीकेशन ले लिया जाता है तो 24 आवर्स तक का टाइम लेते हैं, उसमें आपका कार्ड जो है एक्टिवेट हो जाएगा और इसी वेबसाइट पे आपको वो दिखा देगा एंड उसको फिर आप अपना जो भीम ऐप है या फिर अदर ऐप है, पेटीएम है, इन पे कहीं पे भी जाके आप जब सर्च करेंगे, अपना क्रेडिट कार्ड लिंक करने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पे आपका कार्ड लिंक हो जाएगा और डायरेक्टली इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू फिर पेमेंट कर पाएंगे। ये जो क्रेडिट कार्ड है existing HDFC Bank credit card customers को ही मिल रहा है। तो इसके साथ एक कंडीशन ये है कि जो आपका एग्जिस्टिंग कार्ड है उसके साथ ये लिमिट शेयर करेगा, इसके लिए कोई सेपरेट लिमिट नहीं दी जाएगी। बेसिक पर्पज़ इसका ये है कि इनके जो क्रेडिट कार्ड है उसका होराइजन को एक्सटेंड करना, कि हर कोई जितने भी HDFC के क्रेडिट कार्ड कस्टमर्स हैं उन सबको ऑप्शन मिलना चाहिए ताकि वो क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से लिंक करके पेमेंट कर सकें, क्योंकि कुछ क्रेडिट कार्ड इनके वीज़ा पे हैं, कुछ मास्टर कार्ड पे हैं, कुछ इनके क्रेडिट कार्ड रुपे प्लेटफॉर्म पे हैं एंड सभी जितने भी कस्टमर हैं सारे कार्ड तो ले नहीं सकते, तो हर एक कस्टमर तक ये वाला कार्ड वो एज अ virtual card पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो जल्दी से जाइए my cards dot H D F C bank dot com पे एंड वहाँ पे अगर आपको बैनर मिलता है और आपका कार्ड अप्रूव हो गया है, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर्स का हो चुका है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस क्रेडिट कार्ड का ज्वाइनिंग और एनुअल फ़ी दो सौ पचास रुपये प्लस टैक्सेस है, बट फ़िलहाल अगर अभी इसको अप्लाई आप करते हैं तो यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग फ़ी नहीं देना पड़ेगा, बट एनुअल फ़ी तो फिर भी पे करना पड़ेगा जब एक साल पूरा हो जाएगा। बट अगर आप इससे प्रीवियस ईयर में पच्चीस हज़ार रुपये स्पेंड कर लेते हैं तो एनुअल फ़ी भी नहीं देना पड़ेगा। इस क्रेडिट कार्ड से अगर आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट करते हैं तो ये खाली नहीं जाएगा, इस पर रिवॉर्ड पॉइंट्स भी मिलेंगे। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड से grocery, supermarket, dining spends and PayZapp transactions पे स्पेंड करते हैं तो यहाँ पे मिलेंगे आपको three percent cash points. Maximum एक महीने में आप 500 कैश पॉइंट्स जो है वो अर्न कर सकते हैं। एक पॉइंट जो है इसकी वैल्यू होगी 25 पैसा, तो इन कैटेगरीज पे मैक्सिमम आप 75 पैसा तक जो है सेव कर सकते हैं पर हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे। बाकी इसके बाद टू परसेंट कैश पॉइंट्स आपको यूटिलिटी पे मिलेंगे एंड यहाँ पे भी जो मैक्सिमम लिमिट है वो 500 कैश पॉइंट्स की है एंड बाकी अदर जितने भी ट्रांजैक्शन आप करेंगे उन पे आपको वन परसेंट जो कैश पॉइंट्स है वो मिलेंगे। तो अब यहाँ पे आप इनका गेम समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो आपके upi payments होंगे, अदर जो कार्ड्स हैं HDFC Bank के, उन पे बेस रिवॉर्ड पॉइंट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। अब जैसे इनका Tata HDFC new credit card है वो रुपे प्लेटफॉर्म पे आता है, उस पर ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स हम लोगों को मिल सकते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम सेवेंटी फाइव पैसा मिलेगा हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे। सो आप देख लीजिएगा कि आपके लिए कौन सा सूटेबल है, तभी ट्राई कीजिएगा। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस है जिससे आप अपना एच डी एफ सी का नया UPI RuPay credit card apply कर सकते हैं, इंस्टेंटली मिल जाएगा। तो जाके चेक कीजिए एंड अप्लाई कीजिए। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसी वीडियोस देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।